आपके गाह में क्या समस्या है? रोड खराब होने से क्या दिकत है आपको? ठोकर लगे, गिर जाएगे फास होई, उंगीर गए लिए उंगीर गई तो माने क्या हो गया? कपार में चोट लग गई और क्या हो? अपस्टुट विलगा इस रोड पर ग्रेड वान, ग्रेड टू है जो कि पंदरा साल हो गया इस रोड को बने हुए इस रोड पर रोडा हो गया बड़े-बड़ा आदमी को या पस को आने जाने में बहुत धिकत हो रहा है पर्धान मंत्री सणक योजना मुख्य उदेश ग्रामी छत्रवासियों को सणक पक्की बनाया जाए कि ग्राम वासियों को जीला प्रखांड कहीं भी जाने में सुझधा हो सके परमाल पुरगाम 15 वर्थ कहले से में रोड रोडा से बाना हुआ है और बहुत जरजर हो गया है वहां के 16 लोगों ने इस समास्या से जुझ रहे हैं एक रखुबरपाल की चिंता देवी ने उसी रोड से जीला से आ रहे थी गिर गए और उसका माथा फट गया कि इस ख्राब रोड रास्ता है मगर इस गाउ मेरा तो इस मेरा लोगों ने इस के लिए बनवाने के लिए क्या एक है पदा धृकानी लोग आते हैं और जाता है कि तोंसे इस पर ध्यान जाता है, थीक है सारे लोग कहाकर चले जाते है ये इसे इस पर कोई ध्याद दिया नयात तक लिये काम हुआ, हलांकि जो कि मेरा तोंसे यह नाफ रोड है और में जगा है ताकि आएसा जारजार अभी है किसी को ध्यानिस पर नए इसके बनाने के लिए मैं 603 पसवान के आप दिये थे और अपने विधायक बेजकिशोर बिंद के आप दिये थे अपने मैं पंचाय समीति से रस नेरे पतनी है उसके आप भी बहुत पुड को सिस्किया लेकिन अभी कहीं से कुछ नहीं हुआ मैं और मेरा संद्रा चाहता है कि रोडा वाला जो पंद्रव और से बना हुआ है जो जरजर हो गया है वो अब बन जाए ताकि हम लोग को आसानी से जीला या परखंड कहीं जाने में सुधा हो सके इस वीडियो को जो भाई वहन देख रहे हैं उनसे सभी लोगों से मेरा आपील है कि परखंड पदा अभीकारी का मोबाईल नवर 94, 81, 84, 85 परखंड करें और दवा बनाए और सणक बनवाने में में मदद करें मैं मांता देवी जीला कायमू राजी विहार इंडिया अनहाड के लिए